5 मार्च 1966 को congress ने mizoram में असहाय लोगों पर वायुसेना से हमला करवाया था। क्या mizoram के लोग भारत के नागरिक नहीं थे? यहाँ के निर्दोष नागरिकों पर congress ने हमला करवाया था। आज भी 5 मार्च को पूरा mizoram शोक मनाता है। congress ने इस सच को छिपाया, कभी घाव भरने की कोशिश नहीं की। उस वक्त प्रधानमंत्री indira gandhi थी। भारत की संसद भवन में जब 10 अगस्त को अविश्वास प्रस्ताव पर जवाब देते हुए ये बात नरेंद्र modi जी ने कही तो सदन का एक बड़ा हिस्सा सेम सेम यानी शर्म करो शर्म करो के नारों से गूंज उठा। ये सब सदन के अंदर का हाल था। तो बाहर प्रधानमंत्री जी के बयान के बाद सड़क से लेकर पान की दुकानों तक, चाय की दुकानों तक चर्चा चल पड़ी कि आखिर congress के दो बड़े नेताओं ने लड़ाकू विमान में बैठकर अपने ही देश के एक हिस्से पर बम क्यों बरसाए थे। ये रक्तपात की राजनीति थी या राजनीति का रक्तपात था? नमस्कार, मैं Rajeev choudhary, Rang de Basanti देखना शुरू कर चुके हैं आप। किस्से में आज mizoram का वो कांड है जब दिल्ली की सत्ता ने अपने ही देश में अपनी ही एयरफोर्स का इस्तेमाल करके अपने ही एक राज्य में उस वक्त के असम और आज के mizoram जिसे mizo हिल्स कहते थे उस पर बम क्यों बरसाए थे। तो आइए आज उस घटना का एक एक सिरा समझते हैं, आखिर indira gandhi ने ऐसा क्यों किया था। 5 मार्च 1966 का दिन था। दोपहर के 12 बजने में अभी आधा घंटा बाकी था। जगह थी आज के mizoram की राजधानी आइजोल। ग्यारह बजकर तीस मिनट पर आसमान में भारतीय वायुसेना के चार लड़ाकू विमान आइजोल शहर को चारों ओर से घेर लेते हैं और बम बरसाने लगते हैं, या कहो भयंकर बम वर्षा करने लगते हैं। ये बमबारी करीब 8 दिन तक चली। इस बमबारी को अब सत्तावन अट्ठावन साल से ज़्यादा का समय बीत चुका है, लेकिन संसद में हुई चर्चा ने फिर से इसका जिक्र ताज़ा कर दिया है और उठने लगे हैं अनेकों सवाल। यूं तो ये बमबारी हुई थी साल 1966 में, लेकिन इस किस्से की शुरुआत हो गई थी 6 साल पहले यानी 1960 में। तब mizoram mizo हिल्स असम राज्य का हिस्सा हुआ करता था। इसी साल यानी 1960 में असम सरकार ने असमिया भाषा को राजकीय भाषा घोषित कर दिया था, यानी जिसे असमिया भाषा नहीं आती उन्हें सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती थी। mizo हिल्स में mizo लोग इसका विरोध करने लगे। आरंभ में विरोध छोटा मोटा था, झंडे बैनर लहराए जाने लगे। एक साल तक यूं ही सिलसिला चलता रहा, लेकिन कोई एक इसका संगठन नहीं था जो अपनी बात सत्ता के कान तक पहुंचा सके। तब फरवरी 1961 को Mizo National Front यानी एमएनएफ बना, जिसके नेता बने लालडेंगा।
Mizoram नेशनल फ्रंट ने शुरुआत में शांतिपूर्वक धरनों से अपनी बात रखनी शुरू की। तब दिल्ली की गद्दी पर आसीन थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। कोई खास सुनवाई नहीं चल रही थी। दिल्ली तक खबर आती थी तो छुटमुट धरना प्रदर्शन की आती थी कि वो भी धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। ऐसा चलते चलते तीन साल बीत गए। इसमें साल उन्नीस सौ बासठ और तिरसठ चाइना के युद्ध के साथ और युद्ध के बाद की चर्चाओं में बीत गया। हालांकि सुरक्षा बलों ने साल उन्नीस में राजद्रोह के आरोप में लाल डेंगा को गिरफ्तार कर लिया था। लाल डेंगा पर मुकदमा भी चला, लेकिन कोर्ट ने उन्हें बरी कर दिया था। इसके बाद अगले साल दो घटनाएं हुई, एक नेहरू जी की मौत और दूसरी राज्य में असमिया भाषा लागू होने की वजह से असम रेजिमेंट ने अपने सेकंड बटालियन को बर्खास्त कर दिया था। इसमें अधिकतर mizo लोग थे। देश की कमान लाल बहादुर शास्त्री जी के हाथों में आ गई थी। कई अनसुलझे मामलों को सुलझाने की कवायद जारी थी। जो mizo बटालियन से निकाले गए थे वे mizo फ्रंट में शामिल हो गए थे। यानी इन्हीं लोगों ने मिलकर जो mizo लोग असम रेजिमेंट से निकाले गए थे उन्होंने एक नेशनल आर्मी बनाई और शांतिपूर्वक धरना प्रदर्शन करने वाला Mizo National Front अब हिंसा पर उतर आया। तब पाकिस्तान दो हिस्सों में हुआ करता था, एक पश्चिमी पाकिस्तान, दूसरा पूर्वी पाकिस्तान। तो तब के पूर्वी पाकिस्तान यानी आज के बांग्लादेश से भी Mizo नेशनल आर्मी को हथियारों के रूप में भरपूर मदद मिलने लगी। चीन भी इस साजिश में शामिल हो गया और गुपचुप तरीके से Mizo National Front का समर्थन करने लगा। सुरक्षा बलों ने सख्ती दिखाई तो mizo उग्रवादी म्यांमार और पूर्वी पाकिस्तान में जा छिपते थे। अब साल आ गया 1965। इस साल देश के पूर्वी हिस्से में mizo उग्रवादियों के दम पर और पश्चिम में कुछ कश्मीरी संगठनों द्वारा आश्वस्त पाकिस्तान ने भारत पर अचानक हमला कर दिया। इस मौके पर दबाव बनाने के लिए Mizo National Front ने देश के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी के नाम एक मेमोरेंडम भेजा। उसमें लिखा था कि mizo देश भारत के साथ लंबे स्थायी और शांतिपूर्ण संबंध रखेगा या दुश्मनी मोल नहीं लेगा। इसका निर्णय भारत के हाथ में है कि वो क्या चुनता है। यानी अब mizo ग्रुप एक स्वतंत्र देश की मांग करने लगा। 11 जनवरी 1966 को देश के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की ताशकंद में मौत हो गई। शास्त्री जी की मौत को 11 दिन भी नहीं हुए थे कि 21 जनवरी 1966 को Mizo National Front के नेता लाल डेंगा ने इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो को एक पत्र भी लिख दिया। लाल डेंगा ने पत्र में लिखा कि ब्रिटिश शासन के समय भी हम लोग आज़ादी की स्थिति में रहे हैं। यहाँ पर राजनीतिक जागरूकता से उपजा राष्ट्रवाद अब परिपक्व हो गया है। अब हमारे लोगों की एकमात्र इच्छा अपना अलग देश बनाने की है। 21 जनवरी को यह पत्र लिखा गया तो 24 जनवरी को इधर indira gandhi दिल्ली की गद्दी पर विराजमान हो जाती है। तो Mizo National Front के उग्रवादी भारतीय सुरक्षा बलों को mizoram से बाहर निकालने के लिए ऑपरेशन जेरिको शुरू कर देते हैं। अचानक हुए ऑपरेशन जेरिको के लिए mizo हिल्स में तैनात सुरक्षा बल कतई तैयार नहीं थे।
सबसे पहले आइजोल लुंगलाई में असम राइफल्स की छावनी पर हमला किया गया। उग्रवादियों ने देखते ही देखते आइजोल में सरकारी खजाने सहित महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों, चंफाई और लुंगलाई जिलों में सेना के ठिकानों पर कब्जा कर लिया। उनतीस फरवरी तक Mizo National Front ने भारत से आज़ाद होने की घोषणा भी कर दी। असल में एक किताब है mizoram द डैगर ब्रिगेड, लेखक है निर्मल निवेदन। उन्होंने लिखा है कि Mizo National Front के उग्रवादियों का मुख्य जत्था असम राइफल्स के ठिकाने पर लगातार गोलीबारी कर रहा था ताकि कोई बाहर ना निकल सके। वहीं एक जत्थे ने सरकारी खजाने पर धावा बोलकर 18 लाख रुपए लूट लिए। सीमावर्ती शहर चंफाई में असम राइफल्स के ठिकाने पर आधी रात को हमला इतनी तेजी से हुआ कि जवानों को अपने हथियार लोड करने और लुंगलाई और आइजोल को खबर तक करने का समय नहीं मिला। उग्रवादियों ने सभी हथियार लूट लिए थे। इसमें छह लाइट मशीन गन, सत्तर राइफलें, सोलह स्टैन गन, ग्रेनेड फायर करने वाली छह राइफलें थी। एक जूनियर कमीशन अफसर के साथ पिचासी जवानों को बंधक भी बना लिया था। यहाँ से किसी तरह दो सैनिक बचकर निकलने में कामयाब हुए। इन दो सैनिकों ने हमले की जानकारी दी। इसी बीच टेलीफोन एक्सचेंज को निशाना बनाया गया ताकि आइजोल से भारत के सारे कनेक्शन खत्म कर दिए जाए। भारतीय सेना वहां पर हेलीकॉप्टर से सैनिक और हथियार पहुंचाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन Mizo National Front की ओर से हो रही गोलाबारी से वो मदद नहीं पहुंचा पा रही थी। हमारे जवान बंधक थे। Mizo National Front Assam Rifles के हेडक्वार्टर से तिरंगा उतारकर अपना झंडा फहरा दिया था। कुछ दिनों पहले प्रधानमंत्री बनी indira gandhi भी इस घटना से हिल गई थी और फैसला लिया गया कि mizoram अब अलग देश नहीं बनेगा। पाँच मार्च वायुसेना के चार लड़ाकू विमानों को आइजोल में Mizo National Front के उग्रवादियों पर बमबारी की जिम्मेदारी दी गई। असम के तेजपुर, कुंभीग्राम और जोरहाट से उड़ान भरने के बाद पहले इन लड़ाकू विमानों ने मशीन गन से उग्रवादियों पर फायर किया। दूसरे दिन लड़ाकू विमानों ने आग लगाने वाले बम बरसाए, यानी अचानक गोलियों की बारिश होने लगी, बम गिराए गए, जलती हुई इमारतें ढह गई, हर तरफ धूल और अफरा तफरी का माहौल मच गया। बम इस तरीके से गिराए गए कि आम लोगों की बजाय नेशनल mizoram फ्रंट को ही ज़्यादा नुकसान हुआ। वायुसेना के लड़ाकू विमानों ने आइजोल व अन्य क्षेत्रों में तेरह मार्च तक बमबारी की। जो विमान बम बरसा रहे थे, इन विमान पायलटों में दो शख्स ऐसे थे जो आगे चल के भारतीय राजनीति का एक बड़ा चेहरा बने। एक का नाम था राजेश पायलट, राजस्थान congress नेता सचिन पायलट के पिता, और दूसरे थे सुरेश कलमाड़ी। खैर, बमबारी से घबराए स्थानीय लोगों ने पहाड़ियों में शरण ले ली थी। वहीं Mizo National Front के उग्रवादी म्यांमार और पूर्वी पाकिस्तान के जंगलों में जा छिपे। विद्रोहियों को तितर बितर करने के बाद सेना ने अपने बंधक जवान छुड़ाए और mizoram का कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया।
इसे आप वो भी दौर कह सकते हैं जब दक्षिण भारत में अलग द्रविड़ नाडु की मांग जोर शोर से चल रही थी, तो नागालैंड में चीन और पाकिस्तान के खुले समर्थन से अलगाववादी ताकतें सिर उठा चुकी थी। ऐसे वक्त में लाल डेंगा ने भी विद्रोह का झंडा खड़ा कर दिया था, लेकिन भारतीय वायुसेना ने चाइना और पाकिस्तान का ये मिशन न केवल नाकामयाब किया, बल्कि जनरल सैम मानेकशॉ की अगुवाई में एक नया प्लान भी बनाया। बमबारी के एक साल बाद उन्नीस सौ सड़सठ में सरकार की तरफ से एक योजना लागू की गई, जिसके तहत गांवों का पुनर्गठन किया गया। इस बमबारी ने mizo विद्रोह को उस समय भले ही कुचल दिया हो, लेकिन mizoram में अगले दो दशकों तक अशांति फिर भी छाई रही। हाँ, भारतीय वायुसेना की कार्रवाई से लाल डेंगा के सिर से अलग देश का भूत उतर चुका था। 30 जून उन्नीस सौ छियासी को केंद्र सरकार और Mizo National Front के बीच एक ऐतिहासिक mizo शांति समझौते पर हस्ताक्षर हुए। इसे राजीव गांधी सरकार की सबसे बड़ी उपलब्धियों में एक माना जाता है। उन्नीस सौ सतासी में mizoram अलग राज्य बना। इसी साल mizoram में पहली बार चुनाव हुए और चुनाव जीतकर लाल डेंगा mizoram के पहले मंत्री बने। तो ये थी mizoram पर वायुसेना हमले का पूरा किस्सा। अब आप इसे हमला कहे या राजनीति कहे, हत्या कहे या देश की अखंडता की रक्षा कहे, सब आप पर निर्भर करता है। लेकिन एक पहलू ये भी है कि अगर तब Mizo National Front के दबाव में दिल्ली की सत्ता आ जाती तो पूर्वोत्तर से लेकर दक्षिण भारत तक, पंजाब से लेकर कश्मीर तक न जाने कितने राज्यों में ये खेल दोहराया जाता या शुरू हो जाता। शायद यही कारण है कि विंस्टन चर्चिल ने एक बार कहा था कि राजनीति कोई खेल नहीं है, ये सबसे गंभीर व्यवसाय है। असल राजनेता वही होता है जो राजनीति से ऊपर उठकर राष्ट्र के लिए सोचे।